तो दोस्तों अभी तक आपने देखा कि हमने सारे के सारे टाइटन्स का समझौता करवा के सभी टाइटन्स यहाँ से चले गए थे, पर कोई बुढ़े ने वापस एक TITAN को बुलाया जो है ब्लैक गॉड TITAN, और वो सबसे ज्यादा ताकतवर हो, और उसने आते ही फिर से सारे टाइटन्स को फिर से जिंदा कर कर हमारे ग्रीन TITAN के ऊपर हमला कर दिया। अब आगे गाइस यार वो ब्लैक गॉड TITAN आ चुका है और उसने सारे के सारे बुरे टाइटन्स को वापस जिंदा कर दिया। तो यार अभी मैं बाकी टाइटन्स के पास आया हूँ, जैसे यार अपने वाटर गॉड, ice god. तो फिलहाल यार मैं ice god के पास आया हूँ क्योंकि यार वाटर गॉड पहले हमारी हेल्प पिछली बार ही नहीं कर रहा, तो पता नहीं इस बार करेगा भी नहीं करेगा। तो फिलहाल गाइस ice god अभी सबसे ज्यादा बड़े TITAN और इनकी हेल्प से हम उन्हें जरूर हरा सकते हैं। चलो गाइस ice god TITAN से बात करते हैं और इनसे हेल्प मांगते हैं। Ice god TITAN, ice god TITAN, हमारी बात सुनिए। हाँ हमारी बात सुनिए, हमें आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। सही बता रहा हूँ, कच्चे फट गए सभी के, सच्ची बता रहा हूँ, पाद का भी कोई काम नहीं हो रहा। अब सिंचन क्या बोल रहा है तू?
ओए सिंचन सुमित, मैं तुम्हारी मदद नहीं कर सकता।
अरे हमने तो कोई मदद भी नहीं मांगी।
अरे यार मुझे पता है कि यार वो ब्लैक गॉड TITAN आ गया, पर यार वो सबसे ज्यादा ताकतवर TITAN यार, हम उससे लड़ाई नहीं कर सकते यार, मैं तेरी मदद नहीं कर सकता यार, मैं वहां जाने का ही मतलब नहीं है, अगर मैं वहां गया तो मेरी पिटाई लगा देंगे वो लोग।
अरे यार ऐसे थोड़ी यार।
अरे कोई मतलब ही नहीं है यार, तो बता रहा हूँ पिटी जाऊंगा, मेरी मदद का कोई फायदा ही कौन नहीं ना
यार, ऐसे थोड़ी फिर हम उसे हराएंगे कैसे, ये तो बता दे। सुन सही कह रहे हो।
ए, मैं तो क्या ही बताऊं यार, मेरे को खुद नहीं समझ आ रहा कि क्या बताऊं तेरे को मैं।
अरे यार कुछ तो बता यार, तुम में से सबसे ज्यादा ताकतवर TITAN कौन है? सबसे ताकतवर।
अरे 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 वो तो हमारे भगवान है।
हाँ वो कौन है?
अरे है एक TITAN, मेरे को उनका नाम भी नहीं पता ढंग से।
अरे फिर वो कैसे आएंगे धरती के ऊपर?
अरे हाँ मुझे याद आया, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ एक तरीके से। तुम्हारे लॉस सैंटोस में चर्च है ना, चर्च?
हाँ है चर्च।
वहां पर जाना, वहां तुम्हें एक पादरी मिलेंगे बाबा जी, वो बहुत सालों से जिंदा है और उनके पास दिव्य शक्तियां है। अगर तुम उनसे जाके हेल्प मांगोगे वो तुम्हारी जरूर हेल्प कर देंगे।
अच्छा हमारे गांव का, सॉरी हमारे शहर का चर्च।
हाँ वहां जाना और वहां पर तुम्हें एक पादरी मिलेंगे, उनसे हेल्प मांगना, वो बहुत सालों से जिंदा है, वो तुम्हारी हेल्प जरूर करेंगे। उनको बोल देना ice god TITAN ने तुम्हें भेजा है।
अच्छा तुझे जानते हैं कि वो?
हाँ वो मुझे जानते हैं अच्छी तरह।
ठीक है ठीक है ठीक है, ओके ओके, पर तू नहीं आ रहा ना हमारे साथ?
नहीं यार मैं नहीं आ सकता।
ओके ठीक है। तो गाइस यार अभी हम लोग ये क्या नीचे क्यों जा रहे गाड़ी?
अरे मैं जा रहा हूँ बाय।
अरे यार यहाँ पर तो इसने तो मना कर दिया, पर गाइस इसने मेरे को एक सुराग दिया आखिर मुझे किसके पास जाना है। सिंचन चलो फिर जल्दी से। तो गाइस सिंचन और अभी हम जा रहे हैं एक पादरी के पास जो हमारे लॉस सैंटोस के चर्च में रहता है। चर्च आप समझते हो जहां पर भगवानों की पूजा करते हैं एक तरीके से। तो let's go guys जल्दी इस चर्च पर चलते हैं और वहां जाके उन बूढ़े आदमी मतलब उन पादरी से मिलते हैं जो हमारी हेल्प करने वाले इस चीज के अंदर, क्योंकि ऐसे उस ब्लैक TITAN को रोकना होगा क्योंकि यार वो पूरी दुनिया को तबाह कर देगा यार। और मुझे ये भी पता लगाना है आखिर यार उसको जगाया किसने भाई, मतलब सब कुछ सॉर्ट आउट हो गया तो फिर से क्यों आ गया वापस। तो गाइस यार अभी हम लोग आ चुके हैं वापस शहर में। देखो वो रहा चर्च, यार मेरे को याद ही था, मैं एक दो बार ही आया हूँ चर्च में अपने पापा के साथ, पर मैं याद है चर्च यहाँ पर है। ओके तो गाइस हम लोग आ चुके हैं। ओ भाई साहब यहाँ पर कोई भारी खड़ा है, मेरे हिसाब से यही वो पादरी है जिसके बारे में मुझे ice god TITAN बता रहा था। हाँ सुमित भाई यही होंगे। ओके बाबा जी राम राम, बाबा जी राम राम। ओ छोरा बता क्या चाहिए तेरे को? अरे मैं क्या ही बताऊं, यार एक बार पाद के दिखाओ। अबे सिंचन चुप रहे ना। हाँ बताओ बच्चे। अरे यार किसी ने ब्लैक गॉड TITAN को जिंदा कर दिया है और वो सबसे ज्यादा ताकतवर TITAN माना जाता है। मेरे को आपके पास ice god TITAN ने भेजा है कि आप हमारी मदद कर सकते हैं उसे हराने में, प्लीज हमारी मदद करिए वरना अपना पूरा लॉस सैंटोस तबाह हो जाएगा। और उन्होंने GREEN GOD TITAN को भी घेर रखा है। ओ छोरा बिल्कुल सही वक्त पे तुम मेरे पास आए हो, मैं उसे बुला सकता हूँ। किसे? उसको। भगवान है जो टाइटन्स का सबसे ताकतवर TITAN. अच्छा आप उन्हें बुला सकते हैं? हाँ मैं उसे बुला सकता हूँ, पर उसे बुलाने से पहले हमें ऊपर जाना होगा। क्या मरना होगा हमें? अरे नहीं नहीं मूर्ख, हमें असल में माउंट चिलियाड पे जाना होगा। आइए आइए, मेरे पास ये बड़ा वाला ट्रक है, इसके अंदर माउंट चिलियाड पे बहुत जल्दी पहुंच जाएंगे। ओ अंकल जी पीछे बैठ जाओ। अंकल जी नहीं, मुझे बाबा रामदेव बोलो। हाँ बाबा रामदेव की जय हो, जय हो गाइस। यार बाबा रामदेव की comment बॉक्स के अंदर लिख दो यार बाबा रामदेव की जय हो। चलो बच्चों हम तुम्हारी मदद करेगा और इस दुनिया को बचाएगा। तो गाइस फिलहाल यार हम लोग माउंट चिलियाड के टॉप पे आ चुके हैं। वैसे बाबा जी आप माउंट चिलियाड के टॉप पे हमें क्यों लेके आए हैं? मूर्ख, क्वेश्चन मत कर मुझसे बार बार, मैं जहां लेके जा रहा हूं तुझे बस वहां चलना है बेटे। ओ, ये रही वो जगह। अरे कौन सी जगह? यही पर वो जादुई मंत्र है जो मैंने आज से सौ साल पहले लिखा था। हो, मैं तो खुद ही भूल गया कि इस मंत्र को पढ़ते कैसे हैं। हैं? आपने खुद ही मंत्र लिखा, आप खुद ही भूल गए, ये कैसे हो गया? अरे सौ साल बेटे, तेरे पप्पा भी जन्म नहीं लिए होंगे सौ साल पहले। मुझे इसे समझने में समय लगेगा, हो सके तो सुबह हो जाएगी रात होकर। अरे भाई शाम हो चुकी है, अंकल जी आपके समझ आया क्या? अंकल नहीं, बाबा रामदेव बोलो। ओके बाबा रामदेव प्लीज आपकी कृपया होगी बस, और कुछ नहीं चाहिए हमें। जाओ। हम्म, ये चित्र किसी चीज का था, मुझे समझने में कठिनाई हो रही है। ऊ, बताओ तो बादाम लेके आऊं आपके लिए। ओके ओके, तो गाइस यहाँ पर शिनचैन ने दो तीन बादाम खवा दिए बाबा जी को। और भाई यहाँ पर रात हो चुकी है, देख रहे हो भाई कि पूरा का पूरा लॉस सैंटोस रात के अंधेरे में ढक चुका है। और मैं नहीं चाहता ही हमेशा के लिए रात के अंधेरे में ढक जाए, क्योंकि यार जो ब्लैक गॉड TITAN वो बहुत ज्यादा शक्तिशाली है। और यहाँ पर बाबा जी चमत्कार कर रहे हैं। ओके भाई साहब शिनचैन उसने क्या, ओ my God देख आ गया। उसने कौन आ गया? अरे भाई साहब बाबा जी, बाबा जी। हाँ बच्चे, आपने बुला लिया फाइनली। क्यों मैं सफल हो गया? हाँ आप सफल हो गए बुलाने में। <laughs> फाइनली मैं सफल हो गया भगवान गॉड TITAN को बुलाने में। ओके ओके, भगवान गॉड TITAN, भगवान गॉड TITAN हमारी मदद कीजिए, हमारी मदद कीजिए। तुमने मुझे क्यों बुलाया इंसान? अरे आपकी मुझे हेल्प चाहिए भगवान गॉड TITAN। असल में एक बुरा ब्लैक गॉड TITAN हमारी धरती के ऊपर आ चुका है। क्या किसने बुलाया उसे? हैं? मतलब? वो किसी के बुलाने पर आता है, वरना वो कभी नहीं आता है। मतलब आप कह रहे हैं जानबूझ के किसी ने उसको बुलाया है? हाँ, किसी ने उसे जानबूझ के बुलाया है और वही उसे शक्तियां दे रहा है। क्या? फिर अब हम क्या करने वाले हैं? तुम्हें असल में उस आदमी को ढूंढना होगा जिसने ब्लैक गॉड TITAN को जगाया है। उसे ढूंढना अति आवश्यक है, क्योंकि ब्लैक गॉड TITAN को बुलाने वाला जब तक तुम्हें मिलेगा नहीं, जब तक हम ब्लैक गॉड TITAN को रोक नहीं सकते। मैं तुम्हारा यहीं पर इंतजार करूंगा और उसके बाद सभी टाइटन्स की मदद से हम उस ब्लैक गॉड TITAN को रोक देंगे। ओके ओके, तो गाइस यार यहाँ पर हमें सब कुछ समझ में आ चुका है। तो यार अब मुझे एक छोटा सा जाल बिछाना होगा। शुक्रिया आपका भगवान गॉड TITAN, मैं आपको निराश बिल्कुल नहीं करूंगा। समझे क्या बताया उन्होंने? अरे शिनचैन, उन्होंने बताया कि असल में जैसे यार अपने अंकल जी मतलब अपने रामदेव बाबा ने बुलाया है ना भगवान गॉड TITAN को, ऐसे किसी और कोई पादरी मतलब और कोई बुढ़े ने भी बुलाया है ब्लैक गॉड TITAN को। समझे वो कौन है जिसने बुलाया, उसको छोड़ेंगे नहीं हम लोग। हाँ उसे हमें पकड़ना होगा। शुक्रिया बाबा जी रामदेव, हम चलते हैं।
आयुष्मान भव।
ओए चुप, मेरी बात सुन ढंग से। आओ हाँ बोलो क्या काम है? देख मैं और शिनचैन जा रहे ऊपर। आओ फिर मेरे को क्या करना है? देख हम दोनों ऊपर जाएंगे, देख तेरे को बस ये ध्यान रखना है कि हमारी कोई भी जासूसी करे उसको बटका भर लियो। आओ ठीक है, तुम टेंशन ना लो। ओके आजा शिनचैन। सिमरन चलो जल्दी से। तो गाइस बस हमें वेट करना है कि कोई हमारे पीछे आता है तो चोप उसे दबोच लेगा और उसके बाद हम उसे छोड़ेंगे नहीं। आजा शिनचैन आजा। सिमरन आया दो मीटर को तो आ, बस बस वेट करते हैं अब।
ओ चलो मैं शिनचैन और उसकी जासूसी करता हूँ जैसा उस ब्लैक गॉड TITAN ने कहा है मेरे को। अब देखता हूँ कि आखिर ये लोग क्या कर रहे हैं। वो रहे दोनों, आखिर ये क्या प्लान बना रहे हैं, मुझे इनकी बातें सुननी होगी।
आओ चलो जाके बटका भर लेता हूँ। ये रहा वो आदमी जो जासूसी कर रहा है। ओए ये ले तेरी ऐसी तैसी, बटका भर लूंगा, ये ले।
आओ आओ आओ
आओ आओ आओ आओ
आओ, आलू खा जाओ खा जाओ, आ जाओ सुमित मिल गया।
आजा शिनचैन शायद पकड़ लिया चोप ने। सुनने आपका प्लान तो काम कर गया। अरे मुझे पता था भाई, मेरा प्लान काम ना करेगा तो किसका करेगा। ओके जल्दी जल्दी कहां पर चोप? आओ ये रहा। ओके गाइस ये रहा वो बुढ़ा, ये है वो पादरी जिसने जगाया है ब्लैक गॉड TITAN को। हमने इसे पकड़ लिया फाइनली। ओए बुढ़े बस मुझे ये बता दे अब तू आखिर है कौन और आखिर क्यों तू लॉस सैंटोस को तबाह करना चाहता है?
ओ मैं इस कलयुग को खत्म करना चाहता हूँ। हर कोई एक दूसरे को मारने पे बैठा हुआ है छोरा, इसलिए मैं इसे तबाह करना चाहता हूँ।
तेरी ऐसे चल ये बता कि आखिर हम ब्लैक गॉड TITAN को कैसे रोक सकते हैं? ओ मैं नहीं बताऊंगा। तेरी ऐसी नहीं बताएगा तू, नहीं बताएगा तू, अभी रुक तेरी ऐसी ये ले। ओ मारो मत मेरे को, चल बता बता आराम से बता, जल्दी बता। ओ ओ बताता हूँ, मार मत भाई, जल्दी बता। ओ असल में उसे रोका नहीं जा सकता। क्या, क्या बोला फिर बोल। ओ मार मत भाई, बता रहा हूँ, असल में उसे रोका नहीं जा सकता, उसे मारना ही होगा। क्या उसे मारना होगा? तेरी ऐसी अब की बार अगर तूने किसी को बुलाया तो तेरी बैंड बजा दूं। आज से तू मेरी टीम में, ठीक है? और ब्लैक गॉड TITAN के लिए काम नहीं करेगा। अब मैं जो कहूंगा तुझे वो करना, ब्लैक गॉड TITAN को तुझे वो बताना है जैसे मैं कहूंगा, ठीक है? ओ प्लीज मुझे मत मारो, जैसे तुम कहोगे मैं वैसे ही काम करूंगा। तो गाइस यार इसको हम यूज करने वाले हैं ब्लैक गॉड TITAN के खिलाफ, ये हमें सारी जानकारी देगा जो भी ब्लैक गॉड TITAN करने वाला है। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको आज गेम प्ले अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा मेरे शो लाइक कर देना, चैनल पे पहली बार बुलेट कहते हैं सब्सक्राइब कर देना, और हम मिलेंगे इससे कोई नए गेम प्ले में अगली कहानी के साथ। जब तक के लिए सायोनारा, अब नहीं बचेगा ब्लैक गॉड TITAN.